कानूनों को आगे मैं बताता हूँ, बड़े ध्यान से इस प्रक्रिया में मैं इन्वोल रहा हूँ, अध्यक्जी मैं सदन को आस्वस्त कर सकता हूँ, कि 1860 से लिकर 2023 तक अंग्रेजों ने बनाये, अंग्रेज पार्लामेंट ने बनाये हुए कानून के आधार पर इस देश की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम चलती रही, इसकी जगए भारतिय आत्मा के साथ ये तीन कानून प्रस्तापित होंगे और हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम के अंदर बहुत बड़ा परिवतन आएगा, मनेद्यक्जी मैं बिल स्टेंडिंग कमिटी को बेदने वाला हूँ, इसलिए बहुत लंबा नहीं बोलूँगा मरुत्तु इतना जरूर कहना चाहता हूँ, कि जीनों ने भी एक कानूनों को पड़ा होगा, इसकी प्रायोरिटी क्या थी, मानवी की हत्या से या महिला के साथ दुराचार से बड़ा कोई कानून अपराद नहीं हो सकता, तो इसक दो नमबर पर स्थान दिया गए, इसके पहले क्या था, राजदरो था, इसके पहले क्या था, खजाने की लूट थी, इसके पहले क्या था, सासन के अधिकारी पर हमला था, यह जो एप्रोच है, यह एप्रोच को हम बदल रहे हैं, सबसे पहला चेप्टर इसमें आएगा, म हमने शासन की जगे नागरी को केंद्र में लाने का एक बहुत बड़ा सइधान्तिक नियने करकर हम एक आनून लेकर आए हैं मैं इस सदन के माध्यम से पूरे देश वास्वस्त करना चाहता हूँ कि तीन साल के बाद हर साल 33,000 फोरेंसिक साइंस के एक्सपर्ट और साइंटिस के इसलिए किया गया है कि एक आनून हम लेकर आने वाले थे माने वार एक आनून में हमने लक्स अरका है कि दो सिद्दी के प्रमान को कंविक्शन रिश्यो को 90 प्रतिसत से उपर लेकर जाना है यह हमारा लक्स है इसलिए हमने एक महतवपुन प्रावदान किया है कि साथ वर्स या उससे उपर की सजा जिस धाराओं में है वो सभी क्राइम सीन पर फॉरेंसिक टीम की विजिट को हम कंपलसरी कर रहे हैं और मानेवर इसके माध्यम से एक वज्यानिक साक्स एक साइन्टिफिक एविडन्स पूलिस के पास होगा जिसमें कॉर्ट में दोस्यों को बरी होने की संभावना बहुत कम हो जाएगा तीन सो तेरा बदलाव है मानेवर और मैं इतना कह सकता हूं कि हमारी न्यायक दंड प्रक्रिया किम्रल जस्टिस सिस्टिम के अंदर आमूल चूर परिवर्टन होगा और सब को ज्यादा से ज्यादा तीन साल के अंदर न्यायवर इसमें पूलिस अधिकारियों को भी मैला की गई है पर पूलिस अपने अधिकारों का दुरूपयोग न कर पाए ऐसा भी इसके अंदर राद रोज जैसे कानूनों को एक और हम निरस्त कर रहे हैं तो दूसरी और धोखा देकर मैला का सुर्शन करने वाले और मॉब लिंचिंग जैसे जगन्य अपराद करने वा हुआ है